हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvi ki rasoi में। तो आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी बिस्किट बनाना इतना आसान कि कोई भी बना सकता है। खाने में इतना टेस्टी है कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो दोबारा ज़रूर बनाएंगे। और वैसे तो मैंने बिस्किट की कई रेसिपी चैनल पे अपलोड कर रखा है, आप वहां जाके देख सकते हो। बहुत ही आसान आसान बिस्किट, बहुत ही टेस्टी टेस्टी बिस्किट बना करके तैयार किए हैं। लेकिन ये बिस्किट बहुत ही आसान है दोस्तों, सबसे अलग है। तो चलिए इसे बनाते कैसे हैं वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए एक बर्तन ले लिया मैंने इस तरीके से, और ये है जमा हुआ घी। तो हमें इसमें जमा हुआ घी लेना है। तो यहाँ पर घी हम लेंगे टोटल तीन चम्मच। खाने वाले चम्मच से हम तीन चम्मच देसी घी डालेंगे इसमें, सारा देसी घी इसमें डाल देंगे हम। तो यहाँ पर टोटल मैंने तीन चम्मच देसी घी लिया है। चार चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी ना हो तो आप मिक्सी में चला के एक बार पीस लें। तो यहाँ पर टोटल हम चार चम्मच चीनी डालेंगे। और अब हम चीनी और देसी घी को अच्छे से फेंटेंगे। इसे बहुत ही अच्छे से फेंटना है, बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर का हो जाना चाहिए। इस तरीके से हम इसे फेंटेंगे। तो इसी तरीके से चम्मच से मिक्स करते हुए हम इसे फेंटेंगे। अभी एक दो मिनट के लिए ऐसे ही हम चम्मच से इसे फेंटेंगे। इसके बाद हम विस्कर का यूज़ करेंगे। तो अब हम इसे फेंटेंगे इससे, और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फेंटेंगे एक ही डायरेक्शन में। लगभग चार से पाँच मिनट तक हम इसे फेंटेंगे, क्योंकि एक से डेढ़ मिनट तक हम इसे चम्मच से अच्छे से फेंट लिए हैं। तो लगातार हम इसे फेंटते जाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर ये फेंटते हुए कुछ इस तरीके से हो गया है, बिल्कुल क्रीमी सा हो गया, आप देख सकते हो। तो बस इससे ज़्यादा हम इसे नहीं फेंटेंगे। और अब हम इस पर रखेंगे एक छन्नी। तो यहाँ पर हम आटा चालने वाली छन्नी रख रहे हैं इस तरीके से। और अब हम इसमें डालेंगे, छोटी कटोरी से मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। थोड़ा सा आटा मैंने बचा लिया था, मुझे ज़्यादा लग रहा है तो मैंने थोड़ा सा रख दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे खाना खाने वाले चम्मच से दो चम्मच मैदा। मैदा हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, अगर आप चाहें तो टोटल इसे मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन हमें इस बिस्किट को थोड़ा सा हेल्दी बनाना है, इसलिए हम गेहूं के आटे का ही यूज़ करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे, ये है कस्टर्ड पाउडर। कस्टर्ड पाउडर हम इसे डालेंगे। तो कस्टर्ड पाउडर हम इसमें डालेंगे टोटल तीन चम्मच। कस्टर्ड पाउडर से दोस्तों इसमें टेस्ट बढ़िया आता है और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो कस्टर्ड पाउडर अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, अगर नहीं हो तो स्किप कर सकते हैं। तो अभी हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और इसी चम्मच से आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मीठा सोडा, खाने वाला सोडा।
इनसे हमारी जो बिस्किट बनेगी वो बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होगी, अंदर से फूलेगी और बहुत ही खस्ता बनेगी। तो यहाँ पर अब हम इसमें डालेंगे सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स, वो है बिल्कुल थोड़ा सा चुटकी भर नमक। तो जब भी आप कोई मीठा बनाएं, जैसे बिस्किट बना रहे हैं और या फिर बालूशाही वगैरह बना रहे हैं, तो आप इसमें बिल्कुल थोड़ा सा नमक ज़रूर डालें, क्योंकि थोड़ा सा नमक आपके बिस्किट या फिर बालूशाही जो भी आप स्वीट्स बना रहे हैं उसको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना देता है, बिल्कुल स्वाद निखर करके आता है। तो ज़रूर डालें, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है। तो यहाँ पर अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से छान लेते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से छान लिया है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इस तरीके से मिक्स करेंगे। जो हमने चीनी और घी को अच्छे से फेंटा है ना, उसी के साथ इसको हम मिक्स करेंगे और इसको बिल्कुल डो के जैसा बनाएंगे। इसका एक डो बना करके तैयार करेंगे। तो हमें इसे अच्छे से इसी तरीके से मिक्स करना है हल्के हाथों से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अगर आपको इसमें घी कम लगे तो आप इसमें एक दो चम्मच दूध डाल सकते हो, लेकिन अगर कम हो तभी डालें, ज़्यादा दूध नहीं डालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसको बिल्कुल डो के जैसा बना दिया है, बिल्कुल डो बन करके तैयार हो गया है। तो अब हम इसे ढक करके लगभग 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं रेस्ट पे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसे ढके हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं दोस्तों। और अब हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से मसलेंगे। ये बिल्कुल चिकना हो गया है, काफ़ी देर तक हमने इसे मसला था। तो अब हम इस तरीके से थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेंगे। गेहूं का आटा है तो थोड़ा सा बिखरता है, लेकिन इस तरीके से हम इसको हाथ में थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे बाइंड करेंगे, अच्छे से इसे बांधेंगे। और अब हम इसे गोल गोल करेंगे इस तरीके से, हल्का सा हम इसे गोल गोल करेंगे। और यहाँ पर मैंने इसे दबा दिया है दोनों हाथों से। और अब हम इसको शेप देंगे। तो आप इसे अपनी पसंद के किसी भी शेप में बना सकते हो। तो मैं इसे इस तरीके से चौकोर बना रही हूँ। हल्का सा इसे इस तरीके से प्रेस करेंगे हाथों से और बढ़िया से इसे इस तरीके से बिल्कुल चिकना बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही बढ़िया से बन करके तैयार होंगे दोस्तों। सारे बिस्किट इसी तरीके से आपको बना करके तैयार करना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने इसे बना लिया है और अब हम इसे चक्कू से डिज़ाइन देंगे। आप इसे चाहें तो ऐसे ही सादा रख सकते हैं, लेकिन एक दो मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ। इस तरीके से अगर आप चाहें तो बना सकते हैं। वैसे मैं सारे में इस तरीके से डिज़ाइन नहीं बनाने वाली हूँ। तो आप देख सकते हो कितनी प्यारी डिज़ाइन बन करके आई है। तो इसी तरीके से मैं आपको एक और बना करके दिखाती हूँ। सेम तरीके से थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लिया, इस तरीके से गोल गोल किया और अब हम इसको इस तरीके से आकार दे देंगे। तो सेम तरीके से इसे भी मैंने बना करके तैयार कर लिया है और चक्कू से इस तरीके से डिज़ाइन दे देंगे। आप चाहें तो इसे बिल्कुल सादा भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो तीन बिस्किट में डिज़ाइन बना लिए हैं, बाकी ऐसे सादा ही हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसी तरीके से मैंने सारे बिस्किट बना लिए हैं और यहाँ पर एक प्लेट ले लिया इस तरीके से ऑयल से अच्छे से प्लेट को ग्रीस करेंगे। और अब हमने जो बिस्किट बना करके रखा है, सारे बिस्किट एक एक करके इसी प्लेट पे हम रख देंगे बेक होने के लिए अच्छे से। अगर बिस्किट थोड़े से कम सही बने तो आप इसे प्लेट में रखते समय सही कर सकते हो। तो यहाँ पर इसी तरीके से एक एक करके सारे बिस्किट हम इस पर लगा देंगे प्लेट पे अच्छे से। थोड़ा सा गैप करके रखेंगे क्योंकि बिस्किट बेक होते समय थोड़े से फूलेंगे भी। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही बिस्किट को मैंने प्लेट में लगा दिया है। थोड़े से बिस्किट में मैंने डिज़ाइन बना दिया और बाकी सादे हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें नमक डाल दिया था और स्टैंड रख दिया है और इसे ढक करके पाँच मिनट तक अच्छे से गर्म कर लिया है। तो अब हम बनाए हुए बिस्किट को इस तरीके से इस पर रखेंगे। इस तरीके से हम इसे रख देते हैं और अब हम इसे ढक करके करीब 25 से 30 मिनट तक इसे अच्छे से बेक होने देंगे, पकने देंगे अच्छे से। तो अब हम इसे ढक देते हैं। अब हम इसे खोलेंगे 25 मिनट के बाद।
और अब यहाँ पर बिस्किट को पकते हुए लगभग 25 से 27 मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसे आपको खोल के दिखाती हूँ।
और आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से सारे बिस्किट फूल गए हैं, बहुत ही अच्छे से अंदर तक पके हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बिस्किट बन कर के तैयार हुए हैं। तो अब हम बिस्किट को कढ़ाई से नीचे निकालते हैं क्योंकि ये प्लेट बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो हम इसे इस तरीके से चिमटे से पकड़ करके निकाल लेते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो बिस्किट की प्लेट को मैंने नीचे निकाल लिया है और अब मैं इसे आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, आप इसके पीछे की साइड को भी देख सकते हो, बहुत ही अच्छे से बेक हुए हैं सारे बिस्किट, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हुए हैं दोस्तों।
तो अब मैं इसे अलग प्लेट में निकाल लेती हूँ, क्योंकि ये काफ़ी गर्म है तो थोड़ा सा ठंडा करके मैं इसे अलग प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसे अलग प्लेट में थोड़ा सा ठंडा करके निकाल लिया है और कितनी ज़्यादा टेस्टी, कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रहे हैं पास से दिखने में। ये देखिए, तो आप चाहें तो इसे डिज़ाइन में बना सकते हैं और आप चाहें तो इसे सादा बना सकते हैं। मैंने इसे दोनों तरह से आपको बना करके दिखाया है और दोनों तरह से ये बिल्कुल परफेक्ट बना है दोस्तों।
और सबसे अच्छी बात है कि हमने इसे गेहूँ के आटे से बनाया है, पूरी तरह से हेल्दी बिस्किट है। महीने, दो महीने, तीन महीने आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो, ये जल्दी ख़राब नहीं होंगे। और जब चाहे आपका मन इसे आप खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। एक बार इस तरीके से बनाएँगे तो आप ज़रूर बनाना पसंद करेंगे, आपको बहुत पसंद आएगी। तो मैंने आपको इसे तोड़ के भी दिखाया, अंदर तक खस्ता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो इस तरीके से एक बार तो ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगी, यकीन है मुझे। ये देखिए पूरी तरह से खस्ता बिस्किट बन करके तैयार हुआ है। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई नई और इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।